अगर ये चैनल आ रहा है आपको पसंद तो चैनल को किजे सब्सक्राइब वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट से अगर ये वीडियो किसी भी तरह से आपकी मदद कर रहे हो साथ ही बेल आइकॉन को दबाना बिलकुल न भूले जिससे हर बार जब भी नया वीडियो आता है आपको उसकी जानकारी मिल सके वो निवेशक जो मार्केट के बारे में पढ़ना और सीखना चाते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक दिये गए हैं, इन लिंक्स पर जाकर आप इनका लाब उठा सकते हैं, अगर आप चाहें तो समय में, मार्केट में ज्यादा तर बिजनस चैनल्स, जितनी भी बिजनस न्यूस पेपर हैं और वेबसाइट्स, इन पर एक हाइप बनाई जा रही है, CPSC Index Fund की, इस सेशन में हम पूरी तरह से समझेंगे कि कि basically CPSC Index Fund क्या है, और ये current market में, current levels पर हमारे कितने काम आने वाला है, ध्यान से सुनिए कि basically CPSC Index Fund है क्या, CPSC Index Fund और कुछ नहीं, Reliance Mutual Fund की तरफ से लाया गया, Central Public Sector Enterprises Exchange Traded Fund है, ये समझने में आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, कि आखिर ये चीज है क्या, so basically ये एक type का mutual fund जैसा ही है, जो कि एक exchange traded fund है, यानि आप इसे अपने किसी भी DMAT account के थुरू market rate पर खरीच सकते हैं, जैसा कि अगर आप share खान में DMAT account रखते हैं, तो आप सीधे search box में जाईए, उसमें सर्च कीजिए, CPSC ETF और यहां आपको ये मिल जाएगा, ये किसी भी एक share की तरह move करता रहता है, जिसका current market price 25 रुपए 28 पैसे है, और आप इसे बिलकुल shares की तरह buy कर सकते हैं, इसकी एक value, दो value जा जितनी भी आप चाहें, और shares की तरह आप जब चाहें तब इसे बेच सकते हैं, बट हमारे लिए सबसे important question है, कि आखिर इस particular mutual fund की hype, या exchange traded fund ETF की hype, इ इस ETF के अंदर आप जो भी पैसा लगाएंगे, वो सारा का सारा पैसा, दस सबसे बड़ी public sector undertakings जो है, यानि government के ownership में, जो 10 सबसे बड़ी companies हैं, उनके अंदर ये पैसा लगेगा, अब question ये उठता है, कि CPSC ETF के अंदर कौन सी वो सबसे बड़ी 10 agencies हैं, जिनके अंदर ये प Corporation, Indian Oil Corporation, IOC, Rural Electrification Corporation Limited, RECL और Power Finance Corporation Limited, PFC, भारत Electronics Limited, BEL, Oil India, NBCC और NLC शामिल हैं, अगर इनहें आप इन companies को इनकी market cap के हिसाब से देखेंगे, तो जो ये ETF है, इसके अंदर 4 large cap की companies हैं, 5 mid cap की companies हैं, और 2 small cap की, और इस तरह से ये कुल मिला कर करीब 11 companies हैं, जो इसके इंतर गताता ही हैं, अगर sector wise इनका differentiation देखेंगे, तो आप देखेंगे कि Oil Exploration की 2, Power की 3 Industrial Mineral की जिनमें की discuss की जा रही है, वो क्या है, जरा इस information को ध्यान से देखिएगा, और समझनी की कोशिश कीजेगा, risk and return, जो especially discuss किया जा रहा है, वो कहा जा रहा है, कि since ETF was launched in 2014, the net asset value NAV has moved from 19.24 and has appreciated by 46%, यानि कि जब से यह launch किया गया था, 2014 से तब से अब तक तक तकरीबन 46% का return दे चुका है, जिसमें सबसे ज़्यादा return, year 2016 से 2017 के बीच में आए थे, और यह information बार-बार देकर, बार-बार business channels पर इस चीज़ को discuss करके, यह चीज़ बताई जा रही है, कि यह CPSC ETF जो है, यह आपके लिए बहुत ही important है, बहुत ही lucrative है, जहांकि risk reward ratio आपके favor में रहेगा, और आप चाहें तो इसके अंदर buy करके, अच्छा return generate कर सकते हैं, बट हमारे पास में एक और information है, जो कि है इसका portfolio, इसका portfolio हमारे पास available है, तो हम एक काम करते हैं, कि इस company को, इस particular ETF को थोड़ा सा और dig deep करते हैं, और dig deep करते हुए देखते हैं, कि आज की date में, यह जितनी भी companies जिनके अंदर इस ETF का निवेश है, यह chart पर कैसी लग रही है, और क्या यह companies का return बहतरीन है या नहीं, और अब एक एक करके हम इन shares को देखते हैं, कि आखिर इनका performance इस समय में, current government में, या current time में कैसा है, ज़रा ध्यान से NTPC को देखेगा, उपरी इस तरों से share को एक resistance मिल रहा है बार-बार, resistance level है तक्रीबान 150 का, अगर individually आपको NTPC खरीदना हो, तो आप इस share को buy नहीं करेंगे, current levels पर, किन levels पर buy करेंगे, current level है 127, कम से कम यह share यहां से 150 के पार निकलता है, उसके बाद ही किसी तरह की कोई fresh buying करने लायक होगा, 150, और ध्यान रखिए friends, National Thermal Power Corporation, यूज करता है, thermal power का, जिसके अंतर coal base और gas base power plant है, majority वाले plants इनके coal base है, जिसकी तरफ से government धीरे धीरे अपना concentration हटा रही है, और renewable और green energy की तरफ अपना concentration ला रही है, इस वज़े से आप देखेंगे कि लंबे समय तक NTPC ने बहुत अच्छा perform करके निवेशकों को नहीं दिया है, Second, coal India, चार्ट पर अगर आप एक तरफा देखें, तो सीधे सीधे आपको दिखाई देगा कि जुलाई 2015 से share one-sided downtrend के अंदर है, major गिरावट होई है coal India में 417 से 220 तक और जरा एक चीज़ ध्यान से देखिए कि इस particular CPSC ETF के अंदर individual shares का percentage कितना है, coal India 20% holding रखती है इस ETF के अंदर, वो share जिसने पिछले 3 सालों में कोई बहतर performance नहीं दी और जो लगा था downtrend के अंदर है, वो 20% value govern करता है इस ETF की, कोई बात नहीं, आगे चलते हैं और देखते हैं ONGC का हाल क्या है, same वही major downtrend के अंदर share किन level से तकरीबन 293 के level से, ONGC continuously downtrend के अंदर है और 287 से share 143 के level पर है, जो की इसके करीब 52 weeks के lower lows level है, इन levels पर ONGC है, और देखते हैं कि ONGC, Oil and Natural Gas Corporation, अगेन ये इसका 20% holding रखता है, इस पूरे ETF का, शांदार information है, IOC, same वही हालत है, उपरी इस तरों से लगातार गिरता हुआ share, currently 200 days moving average के उपर आने की कोशिश कर रहा है, और अब धीरे धीरे ये return देने की तयारी कर रहा है, बट अभी भी share एक major downtrend के अंदर है, REC, एकलोता ये share है, जिसने पिछले 6 महिनों से ज्यादा समय से, अच्छा return दिया है, बट overall अगर आप देखेंगे, तो कोई major uptrend नहीं है share के अंदर, एक consolidation zone है, जो बहुत ही major है, तकरीबन 40% का, जिसके बीच में share जूलता रहता है, Power Finance Corporation, same वही हाल है, पिछले 5 सालों से continuously share, up, down, up, down trend दे रहा है, किसी एक तरफ major upswing नहीं है share के अंदर, भारत Electronics Limited, same वही चीज, bonus share issue करने के बाद एक पर 10, share continuously downtrend के अंदर है, और currently थोड़ी सी महनत कर रहा है, और कोशिश कर रहा है, निचले इस तरवों से उपर आने की, Oil India Limited, OIL, major downtrend है share के पास, कहां से, तकरीबन 2014, सितंबर 2014 से continuously share downtrend के अंदर है, और इस समय अपने 52 weeks low के पास में, NBCC, pure downtrend है, कहां से, November 2017 से continuously share downtrend के अंदर है, और सबसे last NLC, same वही हालत है, major downtrend के अंदर है, अगर आपको ये shares individually खरीदने हो, तो इन share में current level पर सिर्फ और सिर्फ BEL ऐसा है, जिसे individually खरीदा जा सकता है, BEL का chart देखिए, सिर्फ BEL ऐसा है, जिसे currently खरीदा सकता है, बाकी ज्यादा तर shares current level पर avoid करने लायक है, तो एक ऐसा ETF जो इन avoid करने वाले shareों से मिल कर बना हुआ है, क्या buying करने लायक है या नहीं, इस information को जानने के लिए आपको इस share को थोड़ा और dig deep करना पड़ेगा, वो dig deep क्या है, जरा ध्यान से देखिए, major weightage इसके अंदर NTPC, Coal India, ONGC, Indian Oil इनकी है, 80% के करीब ये 4 companies मिलकर govern करती हैं, और ये 4 company currently major downtrend के अंदर हैं, अब सबसे important information, जो की बहुत ज्यादा shore के बीच में छुप जा रही है, जिसे हम ध्यान ही नहीं दे पा रहे हैं, क्या है, since the ETF launched in 2014, जब से ये ETF launch हुआ है, 2014 में, तब से इसकी net asset value, 1924 रुपए से बढ़कर, 46% करीब बढ़कर, 2016-17 के period में maximum बढ़ी है, और 46% का return दिया है, तो जरा इसे हमें एक पर chart पर देख लेते हैं, CPSC के ETF को, और ध्यान से देखिएगा इसे, जब से ये share launch हुआ, यहाँ पर आपको date आएगी, ठीक, 2014 से, और तब इस share का rate हुआ करता था, करीब करीब, 18 रुपए, 70 पैसे के असपास, वहाँ से, और recently share ने जो सबसे high दिया है अपना, वो levels क्या है, वो levels है, तकरीबन 28 रुपए, 87 पैसे के, तो यहाँ से एक अच्छा कासा return share के अंदर आया है, हमारा question है कि currently जो hype की जा रही है market में, इस share को buy करने के लिए, क्या current levels पर इस share को buy किया जा सकता है, माफ कीजेगा, जिसे हम share के रहे हैं, वो basically ETF है, ठीक है, क्या current level पर इस ETF को buy किया जा सकता है, यह CPSC का ETF है, अब ज़रा ध्यान से देखिए, एक eye opening session जैसा, 50 days और 200 days का moving average हमने plot किया है इस ETF पर, ETF ने शांदार perform किया है कहां से, February 2019 से, इस ETF की value थी, 22.23 पैसे, जहां से इस share ने बेहतरीन run-up दिया, और पहुचा 29 रुपए के पास तक, 22.23 पैसे से 29 रुपए के पास तक share पहुचा, share ने approximate हमें जो return दिया है, वो है, approximately जो share का return है, वो approximate मान लेते हैं, 35% का return है, ठीक, अब ज़रा सबसे important और पहुतरीन चीज़ देखिए, उबरी इस तरों पर resistance लेने के बाद ETF, आखिर ऐसा क्या हुआ, कि पिछले तकरीबन, कितने trading session हुए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, यानि दो week के अंदर, ये exchange traded fund, उपरी इस तरों से, करीब करीब, हाफ से ज्यादा गिर चुका, जितना इसने return दिया था, उससे ज्यादा इसकी गिरावट आ चुकी है, और गिरावट कितनी, जरा इस गिरावट को ध्यान से देखिए, जितना run-up देने में, इस share को, March, April, May, June, July, पाँच महिने लगे, जितने run-up को देने में, इस ETF को पाँच महिने लगे थे, उस पाँच महिने का पूरा run-up ये ETF पिछले 15 दिनों के अंदर, गायब हो जाता है, पूरा run-up खतम हो गया है इस ETF का, और currently ETF trade कर रहा है, 25 रुपया हमारा question है, कि ऐसा क्या हुआ कि जिस दिन से इस share के अंदर hype बनाई जा रही है, उसी दिन से ये ETF गिरना शुरू हो रहा है, वो भी इतने काईदे से गिर रहा है, हमारा question है, कि अगर एक share को, गिरते हुए share को आप buy नहीं करते, तो क्या इस गिरते हुए ETF को आप buy करेंगे, जब ये ETF 200 days moving average तोड़ कर यहां गिर रहा था, तब क्या आप इस ETF के अंदर buy करते, answer था नहीं, तो अगर इस गिरते हुए share में, गिरते हुए ETF में आप यहां buy नहीं करते, तो फिर currently इस गिरते हुए ETF के अंदर आप इन levels पर buy करेंगे क्या, ये वो information है, जो ETF के इस पूरे ह अंगामे के बीच में, CPSC के बीच में, नहीं समझ आ रही है, डिक डीप नहीं कर रहे हैं, इसलिए लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, हाँ, ये हो सकता है, कि आपको अगर surety चाहिए, government की security चाहिए, और public sector undertaking का ETF है, तो इसका ये confirmation चाहिए आपको, तो आप buy कर सकते हैं, बट current levels पर buy क्यों करना, अगर गिर रहा है, तो पूरी तरह से गिरावट खतम होने दीजिए, निचले इस तरो पर आने दीजिए, stable हो जाए ETF, उसके बाद buy कीजिए, जरूरी है कि इस समय गिरावट के समय ही इसके अंदर buy करना ETF के अंदर, friends ये वो information है, जो CPSC ETF की इस mutual funds के अंदर buy करने से पहले, थोड़ी सी study कर लेना, ये देख लेना कि वो mutual funds, जिन particular shares के अंदर, जिन particular scheme में, जिस particular ETF में या जिस particular sector में पैसा लगा रहा है, क्या वो sector return देने लायक है भी या नहीं, अगर वो sector return देने लायक नहीं है, तो owner होने के नाते, पैसा रखने के नाते हमारी जिम्मेदारी है, कि उस particular ETF में buy करते समय, या उस mutual fund में buy करते समय, हमें थोड़ी सी studies करनी चाहिए, इसलिए friends, share academy ये मेहनत करती है, कि कोई भी नया topic आया है, उसके ओपर थोड़ा से study करना, dig deep करना, और especially अगर shares chart पर देखा जा सकता है, तो chart पर जरूर देखना, और अगर downtrend के अंदर है, ETF हो या share, तो fresh buy करने से बचना, इसलिए कोशिश कीजिए, कि current level पर इस particular ETF के अंदर fresh buy करने से बचिए, business channel, websites, business communities, या फिर business websites, इन पर चाहे, जितना ही business papers, कितना ही hype क्यों न बनाया जा रहा हो, अपनी studies complete कीजिए, उस study को complete करने के बाद ही ये तै कीजि ETF आपको current rate पर buy करना चाहिए या नहीं, आपके जो भी विचार हैं friends, comment box में जाकर एक बार हमें ये जरूर बताइए कि क्या CPSC ETF को इतनी information के बाद आप current rate पर buy करना चाहेंगे या नहीं, अगर हाँ तो उसका reason क्या है, और अगर नहीं तो उसका reason क्या है, आपसे फिर मलाका अगले session में Share Academy के, तब तक के लिए अपना और अपने portfolio का ध्यान रखिए, thank you हमेशा यादर के friends, that money never sleeps, thank you very much.